आपने स्टोर लेजर पढ़ा था आपने स्टोर लेजर पढ़ा था आपने मैंने स्टोर लेजर पर बहुत सारे वीडियो आपको अरड़ी दे रखे हैं पीडियाप भी मैं वीडियो फॉर्म में देंगी तो इसी से रिलेटेड व्वैशन आता है बहुत कॉमन सा व्वैशन है कि स्टोर लेजर किसके द्वारा मेंटेन किया जाता है मैं आप से पुछूंगी पहले ऑप्शन सुरू सेस डिपार्टमेंट की तरफ से स्टोर डिपार्टमेंट की तरफ से कॉस्ट अकाउंटिंग डिपार्टमेंट की तरफ से या एड्मिन डिपार्टमेंट की तरफ से जल्द बाजी मत करना जल्द बाजी बिलकुल मत करना अगर आपसे पूछा जा रहा है store laser कौन सा department maintain करता है तो आपका answer किसी भी हालत में store department नहीं आना चाहिए नहीं आना चाहिए याद करो मेरे विडियो को मैंने क्या बताया था store laser actually maintain आपके cost accounting department या account section से ही होता है याद आ रह है तो यहां पे जो एक general और silly mistake हो सकती है कि हम क्या सोचते हैं कि store laser है तो store department ही maintain करेगा जी नहीं store department कुछ और maintain करता है यह question में आपके उपर छोड़ कि हूँ आपको पता करना और याद करना है कि store department laser की ही तरह से कौन सा account maintain करता है कौन सा record maintain करता है मैं आपसे चीज expect करती मैसेज करेंगे comment करेंगे और मुझे answer बताएंगे मैं यह देखना चाते हूँ कि कितने students को यह चीज clear है कि store department accounts maintain करने के लिए कौन सा document ready करता है क्योंकि account section करता है store laser को ready ठीक है यह पहला question जो आज की class में करवाया है बहुत important है और यह आपको revive करवाएगा चीजे कि कही silly mistake मत क करना silly mistake क्योंकि questions जो mcqs के आते हैं वो कई बार इस तरह के tricky questions ही होते हैं and this question is one of them right so clear है और यह मैंने आपको बता दिया है कि आपको मुसे comment box में answer करना है store department laser की ही तरह से कौन सा document maintain करता है देखते हैं कितने बचों का answer सही आएगा और मैं पूरा आपको time दे रही हूँ आप आराम से अपने classes के videos देखो notes देखो उससे आपको बिलकुँ समझ में आ जाएगा laser वाले video भी देख लोगे उससे भी समझ में आ जाएगा कि इसका answer सही क्या है कहने को तो मैं भी बता दूँगी लेकिन कुछ तो हम खुद भी करें महनद है कि नहीं तो यह याद रख लेना आपको मुझे comment करके बताना है मैं देख रहा चाहते है तिकने बचे active है अच्छ अब एक और question लेते हैं हमारे पास में the main the main purpose of the stock adjustment sheet stock adjustment sheet का मत्तब होता है जो हमारे store में stock का sheet होता है उसमें adjustment sheets भी बनती है उसका main purpose क्या होता है option है to record the perpetual inventory, perpetual का मतलब जो हमेशा रहने वाली होती है उसको बोलते है perpetual, to record the perpetual inventory यानि उसका record maintain करना एक purpose होता है या to record physical count कि जो हमारे store में जो stock है उसका physical counting होना कि actual हमारे पास 200 piece है किसी particular material के या 500 piece है या 240 है बिल्कुल particular हो जाना तो physical count का मतलब है चीज को खुद एक गिनना तो adjustment sheet का purpose क्या होता है ये पूछा जाना है तो second option क्या हुआ to record physical count एक और option है आपके पास में to record stock disposal ये देखना कि stock का disposal कितना हुआ है उसके record को maintain करना ये इसका purpose होता है और एक है आपके पास में to record abnormal loss ऐसा loss जो normal ना हो abnormal हो और सामिक जो परिस्थित्या होती है उसके हिसाब से जो नुकसान हो जाता है उसको कहते है abnormal loss तो उसका record maintain करना अब आप सोचके देखो कि stock adjustment sheet का purpose क्या होता होगा याद रखना इसका purpose होता है कि जो हमने physical count किया है उसका record maintain कर सके है गिंती जो की है actual material को देख करके जो count किया है list या receipt क्या बोलती है उससे नहीं है मतलब adjustment ये कह रहा है कि कि इतना हमारे पास physically ये stock exist करता है 240 या 241 just take it as an example कि 240 या 241 बिल्कुल physical counting that is the main purpose of the stock adjustment sheet clear अब एक question लेते है in store accounting अब आपके सारे mix पर questions चल रहे हैं आपको ध्याना जाएगा मैंने पहले इसका topic दे दिया है कि all topics है क्योंकि कई चीज़ा ऐसी होती है कि एक ही question मिल रहा है तो मुझे लगता यह भी डाली ले दे हना तो जो भी topic है वह आप ही के जो बस है उसी से related है in store accounting the normal entry to record stock moment is अगर store accounting की बात करें और normal entry की बात करें जो stock के moment का record show करें वो क्या हो सकती है debit को surplus या credit करो loss of stock को या नहीं surplus को तो debit कर दो और loss of stock को credit कर दो या loss of stock को तो debit कर दो surplus को credit कर दो कर दो या debit तो आपका सही आंसर क्या आएगा इसमें loss of stock जो है उसको आप debit करेंगे और surplus को आप credit करेंगे जो surplus है उसको आप credit करेंगे normal entry होती है जब उसका moment होता है ठीक बात है आगे एक और question है bin card आपने bin card भी पढ़ा inventory management में two bin cards होते हैं तो bin card is a document that records एक ऐसा document होता है जो किस चीश को record करता है जरा देखना quantities only एक option है values only दूसरा option है और quantities and value both दोनों को record करता है तो ये इसका तीसरा option है अब आपको सोचना है कि क्या आएगा इसका answer इसका answer आएगा quantities only केवल quantities only को ही ये record करता है ठीक बात है है तो bin card में केवल हम quantities को record करते है कि कितनी quantity में चीश एक bin में रहेगी और जब वो खतम हो जाती है तो हम उसको दूसरे bin से first bin में transfer कर देते है ये ही इसका main purpose होता है तो quantities का record maintain करने के लिए two bin system को काम में लिया जाता है ठीक है अब material quantity which is ordered at one time to reduce total holding cost and ordering cost is referred to as जो material quantity जुड़ है जिसको order किया जाता है एक समय पर वो total holding cost और ordering cost को reduce करती है उसको हम क्या कहते है ऐसी material quantity को हम क्या कहते है जिसका एक समय पर order किया गया है वो total holding cost और ordering cost को reduce करती है हम इसका option देख रहे है minimum order quantity, economic order quantity और total quantity management अब ध्यान रखो, EO Q कहोगे, MO Q कहोगे, या TQM कहोगे, याद करो हमारा question क्या कह रहा है, यह कह रहा है, ऐसी quantity को हम क्या कहेंगे, जब हम एक समय पर जब order place करते हैं, तो जब हमारे total holding cost में यह चीज कम हो जाती है, तब हम इस quantity का order करते हैं, ऐसी quantity को हम क्या कह रहे हैं, तो ध्यान रखो, economic order quantity होगा, यानि economic order का मतलब है, कि normal हम उसमें यह मानते हैं, कि हम जब order place करेंगे, तो हमारा काम रुकेगा नहीं, जब तक कि supplier हमें अपनी supply देगा, हमारा इदर से काम manufacturing का भी चलता रहेगा, तो एक ऐसे level पे, economic level पे, हम उस quantity के लिए order लगाएंगे, जब हमे यह लगता है, कि आज जब लगा देंगे, तो भले आभी जाएगा, supply की, supply की तरफ से material की आभी जाएगी, तो भी overstock नहीं होगा, और अगर वो उधर से आने में थोड़ी सी देर भी रह जाती है, तब भी अपना काम चला जाएगा, चलता जाएगा, तो इसको हम economic quantity order कहते है इसका बकायदा एक formula होता है, तब इसे काम चलता है, कि आपके पास कितना costing है, और कितना, अच्छे, इसमें भी बहुत सारी चीज़े होती है, कि किस material की costing क्या, उसके हिसाब से EOQ हर material का अलग-अलग होता है, तो किस समान को हमें कब economic order को ध्यान में रख करके, उसका order place करना है, यह चीज़े अलग-अलग material पे, अलग-अलग तरह से count होती है, ठीक है, अब एक question है, what is the level of the inventory level at which entry places new order, किस level पर हम नए order को place करते हैं, minimum stock में, minimum stock level पे, maximum stock level पे, buffer stock पे या re-order level पे, re-order level होता है, वो जहां पे हम नए order place करते हैं, re-order, re-order का मतलब next order हमें कब लगाना है, पुनर आदेश कहते हैं, तो वो हमें कब लगाना है, यह उस बात पे, उस पे होता है, कि इस level पे अगर वो चीज़ आती है, तो हमें एक नए order place करना होता है, ठीक है, अब एक question लेते ह है, जो bill of material होता है, उसका main object क्या होता है, main objective of the bill of material is, क्या होता है, इसका fixed assets का requisition लगाना, या material requisition को लगाना, या none of the above, अब बिल कौन सा है, bill of material है, तो इसका क्या object होता होगा, इसका object होता है, material की requisition को लगाना, यानि कितनी quantity में, कौन सी particular nature की चीज़, हमें चाहिए, तो इसको bill of material कहते है, और इसका main purpose होता है, उसकी requisition को लगाना, material की requisition को लगाना, ठीक है, अब एक question ले रहे है, abnormal loss of material, abnormal loss of material, dash absorbed into the cost of production, कौन सा abnormal loss of material, जो है, वो cost of production में absorbed किया जाता है, किया जाता है या नहीं किया जाता है, यानि, abnormal loss of material को हम cost of production में absorbed करेंगे या नहीं करेंगे, तो question में option है, आपके पास हाँ करेंगे, या नहीं करेंगे, जी नहीं, बिल्कुल नहीं करेंगे, इसका सही answer है, नहीं करेंगे, तो abnormal loss of material को हम कभी भी cost of production में नहीं absorbed करते, वो एक अलब चीज़ है, अगर आपका 10,000 रुपे का माल जल जाता है, तो उसको आप cost of material में नहीं include करोगे, तो कि 10,000 का माल हमारा जो big सकता था, उससे हमारा जो generate हो जाता पैसा अब नहीं हो पाया, जल गया है, तो इस पैसे को हम rest of the material cost में count कर लें, ऐसा नहीं होगा, उसको absorb नहीं किया जाता, याद ठीक है, अब एक question है आपके पास में, defective items, जो nooks वाले होते हैं, जिनमें कोई कमी होती है, defective items can be dash after incurring some additional cost, अगर कोई defective है item, तो हम उसमें कुछ additional cost को adjust करके, उसका क्या करते हैं, dispose करते हैं, rectify करते हैं, या none of the above करते हैं, सबज में आ रहा होगा, बिल्कुल, बिल्कुल सही ही कहरे हो, आप इसमें rectify करेंगे, सुधार कर देंगे, defective items को हम सुधारते हैं, और उसकी cost को थोड़ा सा कम करके, और उसे हम बेच देते हैं, बजाए कि dispose करें, या ये काम ना करें, बेटर है कि हम उसे rectify कर देते हैं, आपने देखा भी होगा, generally shop people जो होते हैं, अगर आपको 400 या 4500 रूपे मीटर के हिसाब से, वो बेच देंगे, क्योंकि नहीं लगता है, 500 पे तो ये बिकेगा नहीं, और अगर इसे हमने धोखे से बेचना चाया, तो reputation होगी खराब अलग, customer chain तूटेगी अलग, तो honestly उसको ये कह देते हैं, कि ये इसका जड़ा सा defect है, फाइदा दोनों को होता है, तो defective items को हमेशा rectify करके उसकी, जो cost है, उसके साथ में उसका adjustment कर लिया जाता है, अब एक question आ रहा है, normal waste of material is a part of cost of material, जो material का wastage होता है, normal wastage होता है, वो cost of production का part होता है, ये बात सही है या गलत, अब आप एक मिंट सोचो, wastage है, material की wastage है, पर उसक जिसको आप बचाई नहीं सकते है, मतलब इसको नॉर्मल होगी भई, सामानने बात है, इतना तो होगा, तो इसको आप cost of production में मानते हो या नहीं मानते हो, बिल्कुल हम मानते हैं कि ये इसका एक हिस्सा होता है, cost of production का हिस्सा होता है, normal waste of material, simple सी बात है, अगर आप मान लीज चिलका और एपल का कुछ बीज और कुछ एपल का खराब होना, normal waste waste of material है, तो यह हम मान के चलेंगे कि इतना तो इसका चीजत होगा ही होगा, इसको चीजत भी कहते हैं, वो जो एपल है, वो कुछ खराब भी नहीं कर सकता है, उसका चिलके में भी जाएगा, उसका बजर, प can be avoided, यह question आ रहा है, क्या हम normal loss of material को टाल सकते है, avoid कर सकते है, हाँ या ना, अब आप मुझे एक बाद बताईया भी, मैंने example क्या दिया है, क्या हम एक food industry से है, एपल की jam बनाने के आपके एक factory है, एपल खरीगते आप, अब आप उसका चिलका नहीं अटाएगे, क्या, तो normal loss of material को हम avoid, बिल्कुल नहीं कर सकते, तो इसके option थे आपके पास में, true या false, तो बिल्कुल सही बात है, हम नहीं कर सकते, no, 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 it cannot be avoided, right? अब एक question है, scrap, अब scrap समस्का, वो चीज जिसको हमने use कर ली है, लेकिन अब usable नहीं है, scrap हो गया है, तो scrap is, जिसको कबाड बोलते है अपन हिंदी में, या देसी भाशा में, तो scrap जो होता है, वो किस type का material होता है, ये question है, तो scrap extra material होता है, या romance material होता है, या abnormal gain होता है, abnormal gain, बता ही आप, abnormal gain तो नहीं हो सकता न, क्योंकि कुछ लोग ये कहते है, कबाड को बेचने से भी पैसा खड़ा हो जाता है, तो abnormal gain है, नहीं, इसका answer है, remnants है ये, remnants का मत्तब है, जो चीज आपके काम में आ रही थी, लेकिन अब नहीं आ रही है, तो अब वो किसी और चीज म है, पर हमारे लिए वो वेस्टेस है, तो remnants हुए जाएगी, जैसे electronic devices होते है, वो आज हमारे लिए बिलकुल अगर वेस्ट हो गए है, वो खराब हो गए है, तो ये कई ऐसी कंप्रीज ऐसी होती है, जो खराब हुए वे चीजों को लेती है, वो उसको recycle कर लेती है, या उसको reuse कर लेती है, तो हमारे लिए तो जो scrap है, वो remnants material count होगा, अब आज की class का एक last question, who is responsible for materials movement in store, store में जो material का movement होता है, उसके लिए जिम्मेदार कौन होता है, बहुत simple question है, नहीं भी option सुनोगे, तब भी आपको इसका answer पता है, यह मैं आपको guarantee से कह लिए, बता, store में कोई भी material, के से दूसरी जगे जाएगा, इस चीज को solicit करने वाला वेक्ती कौन होता होगा, और विस store keeper ही होता होगा, वही तो वह authority होता है, जो इस movement को define करता है, तो हमारे option क्या गया थे, accountant होगा, या auditor होगा, या store keeper होगा, very cool, store keeper is the right person, has an authority to decide the material movement in the stores, right, आरिए मेरे बास में, तो आज की class click नहीं करें, मेरे ख्याल से, एक sufficient class है, एक और class, all topics की मैं कोशिश करूँगी, कि next दे दूँ आपको, और मुझे लगता है, अब काफी चीजे आपके पास आगे, बहुत सारे MCQs आपके पास में आगे हैं, और इनको भी अगर ready कर दो गेता, I think, काफी मदद हो जाएगी आपके, और काफी तयारी भी हो जाएगी, फिर भी मुझे आप comment करना, अगर आपको कोई और भी कोई topic cover करवाना हो, मना मेरी तरफ से, मैं एक next class में, सारे MCQs वाला topic है, वो खतम करेंगी, चीके, आज की class के लिए तना है, thank you, and keep watching my videos regular. आपको को से, मैं एक थाशे को जाएगी आपको कर वालाई और दो, कीके, चीके, बज होगी सुआ, रपिया जा ह Bear doinatra झाएगी, पूई, आपको के दो, य।CE करवा य।